निमाड़ के किसान अब पारंपरिक फसलों की बजाय आधुनिक खेती या फिर बागवानी की ओर अपना रुख कर रहे हैं। बागवानी की खेती में लागत तो कम आती है, साथ ही मेहनत भी कम लगती है, जबकि मुनाफा अधिक होता है। यही वजह है कि खरगोन के मडलेश्वर निवासी किसान विष्णु पाटीदार ने भी पारंपरिक खेती को छोड़ अपने खेत में सीताफल का बगीचा लगाया है, जिससे अब वे सालाना लाखों रुपए का मुनाफा कमा रहे हैं। किसान विष्णु पाटीदार का कहना है कि पहले वे भी अपने खेत में गेहूं, चना, कपास और गन्ने की खेती किया करते थे, लेकिन इसमें लागत अधिक थी, मेहनत भी ज़्यादा थी। मौसम ने अगर साथ नहीं दिया तो पूरी फसल खराब हो जाती थी, जिससे नुकसान भी उठाना पड़ता था। इसीलिए सीताफल की खेती शुरू की है। इसमें न तो ज़्यादा मेहनत लगती है और न ही लागत। मौसम का भी कोई खास असर नहीं पड़ता है। उन्होंने कहा कि तीन एकड़ में पिछले बारह वर्षों से वे सीताफल की खेती कर रहे हैं। बाजार में फलों की मांग बढ़ने पर उन्होंने बागवानी खेती का निर्णय लिया था। खेत में बीज लगाने के तीन वर्ष बाद ही पेड़ों पर फल लग जाते हैं। इसके बाद कई वर्षों तक सूखी कमाई होती है। हालांकि इन तीन वर्षों में और इसके बाद भी जब तक पेड़ से पेड़ न मिल जाए तब तक बीज की खाली जमीन में दूसरी फसलें भी ले सकते हैं, मतलब दुगना मुनाफा। विष्णु पाटीदार ने अपने खेत में मीठी सीताफल की देसी किस्म लगाई है। बाजार में इनकी खास डिमांड रहती है। किसान का कहना है कि साल में गर्मी के समय में एक दो बार सिंचाई करनी पड़ती है बस, इसके अलावा और कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती। दिवाली के बाद इस पे फल लगने लगते हैं। एक महीना पेड़ों पर लबालब फल लगते हैं। इससे एक बीघा में करीब सत्तर हजार रुपये का मुनाफा मिलता है। इसी प्रकार वह तीन एकड़ में करीब तीन लाख से ज़्यादा रुपए का मुनाफा कमाते हैं।
जिस क्षेत्र में पारंपरिक खेती होती है लेकिन बागीचा लगाया है, कितना फ़ायदा मिल रहा है?
खेती पहले सब कुछ खेती मैंने कर ली, गन्ने की खेती भी कर ली, कपास की भी कर ली, सब कुछ कर ली, बाकी इससे इसमें ज़्यादा प्रॉफिट है। इसमें क्या कोई भी कुदरती भी अगर कोई जैसे हवा आंधी बारिश कम ज़्यादा होती है, नहीं होती है, तो इसमें नुकसान नहीं होता है। ये मतलब ये जो वो बगीचे की जितनी भी खेतियाँ हैं, ये मतलब गारंटेड खेती है। ये तुमको एक बीघा की कम से कम ये मान के चलो कि साठ से सत्तर हज़ार रुपये बीघा कहीं नहीं गया साल का।
साल का। अच्छा।
और इसमें खर्च भी बहुत कम है। और आप चाहो इसमें तो मतलब आप दूरी और थोड़ी बड़ा बढ़ा के अगर कर लो तो आप दूसरी फसल भी ले सकते हो और बगीचा भी आ सकता है।
इसी के अंदर।
हाँ, इसी के अंदर।
मतलब बीच में जो खाली जगह रहती है।
अभी हाँ, अभी जैसे मैंने एक दो बीघा का बगीचा पहले लगा हुआ था तो वो क्या थोड़ा वो पास में लगाने से उसकी हाइट ज़्यादा हो गई थी, तो उसको वापस निकाल दिया है, तो अब बारिश में वापस फिर से लगाऊंगा।
तो जैसे पहले दूसरी खेती कर रहे थे, फिर ये इसकी खेती करने का मतलब सुझाव या कहाँ से प्रेरणा मिली कि ये करना चाहिए?
ये मार्केट में फ्रूट देख के कि मतलब मार्केट में फ्रूट अब सबसे पहले से ज़्यादा बिकते हैं, तो मैंने भी यही लगाया और फिर वो क्या है कि घर अब बच्चे के हिसाब से भी, बच्चा मेरा पढ़ा लिखा है तो वो बाहर रहते हैं, अब करने वाला मैं अकेले ही हूँ।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो मैंने यही सोचा कि ये बगीचे लगा दो तो ये कम से कम कई सालों तक चलते हैं।
जैसे एक बार लगाने पे कितने साल तक ले सकते हैं फसल इससे?
और ये तो मान के चलो आपकी कम से कम पचास साठ साल तक तो ये कहीं भी नहीं जाता।
अच्छा मतलब एक बार सिर्फ मेहनत लगती है।
हाँ एक बार लगा दो पचास साठ साल तक चलते हैं।
फिर हर साल सिर्फ फसल लेते रहो।
हर साल फ़सल भी उसमें आ जाती है मतलब अभी जब तक चालू नहीं होगा, झाड़ से झाड़ नहीं मिलता जब तक तो इसमें आप दूसरी फ़सल भी ले सकते।
हाँ। अच्छा तो इसे मतलब शुरुआत में जब इसको लगाते हैं तो कितने समय बाद फसल मिलना शुरू हो जाती है फिर?
ये तीन साल बाद, तीन साल में चालू हो जाता तो तीन साल तक अपन उसमें बीच में दूसरी फ़सल भी ले सकते।
तीन साल बाद। अच्छा ये भी बढ़िया है।
हाँ।
क्या लागत आती है मतलब इसको लगाने में खर्च कितना आता है?
लगाने में बहुत खर्चे बहुत कम है। अभी जैसे ये देसी वेराइटी है, इसमें बगीचे में भी सीताफल की वेराइटी में भी क्या है कि जैसे आजकल बहुत सी वेराइटियाँ निकल रही है, तो उस वेराइटी में और अपनी देसी वेराइटी में बहुत अंतर रहता है।
हाँ। अच्छा।
और मार्केट में बिकने में भी जो देसी वेराइटी जो बिकती है, क्योंकि इसके अंदर जो इसका टेस्ट है देसी का, वो दूसरी वेराइटी के बजाय से इसका ज़्यादा ठीक है।
हाँ।
Local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।